सो फ्रेंड्स, आज की हमारी जो स्टोरी है वो है ग्रोइंग अप। और ऐसे ही इंग्लिश लिटरेचर की नॉवल, पोएम्स एंड एसे और स्टोरीज़ की वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं कि इस स्टोरी के अंदर मेन कौन कौन से करेक्टर है। तो सबसे पहले जो हमारा करेक्टर है वो है रॉबर्ट क्विक, जो कि एक बिजनेसमैन है। और सेकंड करेक्टर है हमारे मिसेस क्विक, जो कि हाउसवाइफ है। इन दोनों की दो डॉटर्स हैं, कैट एंड जेनी। इनके साथ साथ एक और छोटी सी बिच है जिसका नाम है स्नॉट, जो कि इनके साथ रहती है। तो स्टोरी स्टार्ट होती है रॉबर्ट को क्विक जो होते हैं वो घर आते हैं। घर आते हैं तो वो अपनी एक वाइफ का एक चिट पाते हैं जिसमें लिखा होता है कि मैं घर से बाहर जा रही हूँ और चार बजे तक घर लौटूंगी। रॉबर्ट क्विक सोचते हैं ठीक है चलो मैं अपनी डॉटर्स को सरप्राइज़ देता हूँ। उन उनका एक गार्डन होता है जहाँ पे अक्सर उनकी डॉटर्स खेलती रहती हैं। वो वो जो गार्डन होता है दूसरों के गार्डन से बहुत ही ज़्यादा डर्टी होता है। वहाँ पे घास कटी हुई नहीं होती, फूल वगैरह सब मतलब बिखरा सा हुआ, बिखरा सा होता है। वहाँ पर जाके वो अपनी डॉटर्स को देखता है। जो जेन होती है वो जेनी, वो ट्वेल्व ईयर की है और वो तालाब के पास बैठी है और वो बुक पढ़ रही है। और जो उनकी दूसरी डॉटर होती है कैट, वो झूला झूल रही होती है। तो जो रॉबर्ट क्विक होते हैं उनके पास जाते हैं तो वो देखते हैं कि आज ये मुझे देखकर खुश क्यों नहीं हुई। Then वो अपनी बड़ी जो डॉटर होती है जेनी, उनके पास जाते हैं और पूछते हैं, हाय जेनी तुम कैसी हो? वो रिएक्ट नहीं करती क्योंकि वो बुक पढ़ रही होती है। रॉबर्ट फिर से पूछते हैं, कौन सी बुक पढ़ रही हो? तो वो किसी इंटरेस्ट के साथ उनको जवाब नहीं देती है। दूर से आवाज़ आती है कैटी की और वो बोलते हैं हाय डैड। यहाँ पर ये बात ख़त्म हो जाती है। फिर रॉबर्ट क्विक क्या करते हैं, वो अपने घर से एक चेयर लेके आते हैं और गार्डन में उनके साथ बैठ जाते हैं। वहाँ पर बैठने के बाद वो उन बच्चों को खेलते हुए देख रहे होते हैं। तभी वो देखते हैं कि जो कैट है उनकी छोटी डॉटर जो स्नॉट है, छोटी बिच, उसको परेशान कर रही है। तभी जो स्नॉट होती है वो जैन कैट की ड्रेस को खींचने लग जाती है। तभी जेनी वहाँ आती है एक स्टिक लेकर, लकड़ी लेकर और स्नॉट को मारने लग जाते हैं। रॉबर्ट को यहाँ जो है वो यहाँ पर एनिमल लवर है, इसीलिए ये देखकर वो बहुत ही ज़्यादा दुखी होते हैं और उनको डांटना चाहते हैं, लेकिन वो उनको प्यार से समझाते हैं कि तुम ऐसा नहीं करो, इसको मत परेशान करो। इसी बीच जो स्नॉट होती है, जो कि बिच होती है, वो रॉबर्ट क्विक को काट लेती है।
और वहाँ से निकल जाती है। रॉबर्ट को एक चेयर से नीचे गिर जाते हैं। तभी जैनी और कैटी जो होते हैं वो अपने फादर को देख, इस तरह देखकर डर सी जाती है और फिर उसके बाद क्या करती है वो आ, उनकी जो जहाँ पे भी वो वॉन्ड हुआ होता है, जहाँ पे भी लगी होती है, वहाँ पर उसको सही करने की कोशिश करती है। तभी उनकी जो मदर होती है वो घर वापस लौट आती है और उनके साथ कुछ चेयरमैन ऑफ वेलफेयर कमेटी के चेयरमैन और कुछ लोग आते हैं जिसमें जैन मार्टिन होती हैं जो कि चेयरमैन होती है कमेटी की। वो सब रूम में बैठे हुए होते हैं और रॉबर्ट क्विक भी वहीं होते हैं। उस कमेट उस मीटिंग के अंदर रॉबर्ट क्विक को ज़्यादा कुछ वो लग नहीं रहा होता है, वो बोर से हो रहे होते हैं, वो सोचते कि मैं बाहर चला जाता हूँ। उसी बीच जो मिस्टर क्विक होती है वो अपनी बेटियों को कहती है कि तुम कब से बाहर खेल रही थी, अब जाके अच्छे से रेडी होके आ जाओ और जो लोग आए हैं, जितने भी मेंबर्स आए हैं कमेटी के, जितने भी हैं गेस्ट आए हैं, उन सब के लिए कुछ बना के लेके आओ। और वो ऐसा ही करती है। रॉबर्ट क्विक ये देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि किस तरीके से जो उसके बच्चे हैं वो बड़े होते जा रहे हैं और चीज़ों को समझने लग गए हैं। रॉबर्ट क्विक अब बहुत ज़्यादा बोर हो चुके हैं मीटिंग से, तो वो बाहर जाने की कोशिश करते हैं और बाहर निकलते हैं। जैसे ही वो बाहर जा रहे होते हैं क्लब की तरफ, तब जैनी पीछे से आवाज़ देती है और जैनी उनके पास जाती है। जैनी देखती है कि कहीं उसके पापा को ज़्यादा तो नहीं लगी और उनकी जो वहाँ पे भी कांटा होता है बिछने, वहाँ पर देखने लग जाती है। फिर उसको पता, वो घाव देखती है और उसके बाद वो अपने फादर को बोलते हैं एवरीथिंग is good daddy, और उसके बाद वो चली जाती है। इससे रॉबर्ट को क्विक बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि किस तरीके से उसके जो बच्चे हैं वो बड़े होते जा रहे हैं और वो।